देखिए, अभी जो है Bihar state food and civil supply department में पांच अलग अलग प्रकार के पदों के लिए भर्ती मांगी गई है, जिसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप भी इन पदों पे काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। इसमें क्लर्क, अकाउंटेंट, क्वालिटी कंट्रोलर और भी दो पद रखे गए हैं। तो हम क्लर्क की बात करें तो क्लर्क के लिए कहा गया है कि अगर आप ग्रेजुएशन पास आउट है, कंप्यूटर की जानकारी है और टाइपिंग जानते हैं तो आसानी से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर एक फॉर्म फिल करके दिखाएंगे कैसे फॉर्म को फिल करना है, साथ ही साथ और भी पदों के लिए क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं, कब से कब तक फॉर्म फिल होगा, कितना एप्लीकेशन फ़ी देना है और साथ ही साथ कैसे आपका सिलेक्शन होने वाला है, वो सभी जानकारी जिस वीडियो में हम क्लियर करके बताएंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताएंगे जिसके माध्यम से जुड़कर बिजनेस डेवलपमेंट या फिर सेल्स में अपना करियर सेट करना चाहते हैं, जॉब लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देख सकते हैं कि Bihar combined entrance competitive examination board के द्वारा जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है Bihar state food and civil supply corporation limited में भर्ती के लिए। अब इसका जो नोटिफिकेशन है डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको चाहें तो रीड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो पूरी तरह से स्टार्ट हो गए हैं। कैसे फॉर्म को फिल करने हैं, कौन-कौन से योग्यता है, यहाँ पे सारा चीज़ मेंशन किया गया है। आप चाहें तो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं या फिर ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पे आएंगे easy to net dot com. नीचे आएंगे तो यहाँ पे इसके रिगार्डिंग मैंने जो एक आर्टिकल लिखा हुआ है, Bihar B A B S F C recruitment 2022 online form. इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस वैकेंसी से जुड़ी जो है सभी जानकारी बताया गया है। इसमें जो है देख सकते हैं कि आपको जो है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यू से आते हैं तो बारह सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। S C S T physically P W से आते हैं तो छः सौ रुपया। इसका जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है तेरह तारीख को हुआ है और तेरह से ही एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ है। दो एक दो हज़ार तेईस तक जो है फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। इसमें जो है चार पांच प्रकार के अलग अलग जो है यहाँ पे पोस्ट रखे गए हैं, जैसे कि assistant manager, assistant accounts officer, accountant, quality controller, lower clerk, lower class clerk का यहाँ पे पोस्ट रखे गए हैं। टोटल जो है पाँच सौ छब्बीस पदों पे भर्ती ली जाएगी। सभी के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगे गए हैं यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है, आप एक बार इसको रीड आउट कर लेना, देख लेना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एज लिमिट भी मेंशन है और साथ ही साथ यहाँ पे सैलरी वगैरह वगैरह बताया गया है। अब यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले जो है आपको अप्लाई ऑनलाइन के सामने लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, तो आपके सामने जो है सारा चीज़ आ जाएगा। देखिए इसका एप्लीकेशन फॉर्म कब से कब तक फिल होंगे, सारा जानकारी और पेमेंट कब तक होगा बताया गया है। यहाँ पे फॉर्म को फिल करने के लिए आपको जो है click here to new registration के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे सबसे पहले जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन में first name, confirm first name, middle name, confirm middle name, last name, confirm middle सॉरी लास्ट नेम। उसके बाद फुल नेम आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद एक मोबाइल नंबर आपको देना है, ठीक है, और मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है। फिर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ पे देंगे। ईमेल आईडी देना है, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है, कैप्चा को डालना है और आपको जो है सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, आपका लॉगिन आईडी और यहाँ पे पासवर्ड आपको मिल गया है। अब यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करने हैं। अब यहाँ पे आपको जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मिला हुआ है उसको डालकर यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे बोलेगा कि आपको जो है एक नया पासवर्ड यहाँ पे सेट करना है। उसके लिए आपका जो भी करेंट पासवर्ड है जो आपको अभी मिला हुआ है उसको यहाँ पे डालना है। अपने तरफ से न्यू पासवर्ड यहाँ पे और उसको कंफर्म करके यहाँ पे कैप्चा डालकर आपको जो है अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करने हैं। आपका जो पासवर्ड है यहाँ पे रीसेट हो जाएगा। अब यहाँ पे क्लिक here to proceed के ऑप्शन पे आपको क्लिक करने हैं और फिर से आपको नया वाला पासवर्ड डालकर जो यहाँ पे लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं तो आपके सामने जो है कुछ स्टेप आते हैं जिसको आपको फिल करना होगा। जैसे कि आपने जो भी जानकारी फिल किया हुआ है आपको नज़र आएगा। यहाँ पे केवल आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने हैं। अब यहाँ पे आपको पोस्ट सेलेक्ट करने होंगे, जैसे कि जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। और यहाँ पे जैसे ही आप पोस्ट भी सिलेक्ट करेंगे ना तो यहाँ पे आपको बता दिया जाता है कि उसके लिए आपके पास जो है क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि लोअर डिविजनल जो क्लर्क है इसको आप सेलेक्ट करेंगे तो ग्रेजुएशन और computer operation and typing knowledge है तो आप इसके लिए भर सकते हैं। पोस्ट के लिए अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं तो यस करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप बिहार के परमानेंट रेसिडेंट है तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा नो है तो आप किसी अलग भी राज्य से हैं तो नो करके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका पूरा कैटेगरी जो है डिसेबल हो जाएगा, केवल अनरिजर्व आपको मिलेगा। लेकिन आप बिहार के हैं तो यस करेंगे तो आप अपना कैटेगरी भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे कैटेगरी चूज करने के बाद पूछ रहा है कि आप जो है नॉन क्रीमी लेयर से आते हैं तो यस करेंगे, नहीं आते हैं तो नो करेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। बस कल ही मैंने LinkedIn पे जॉब के बारे में रीड किया और देखा कि आज के डेट में 83,000 से भी ज़्यादा जॉब अवेलेबल है केवल सेल्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट के लिए। और अभी जॉब मार्केट इतना नीचे गया हुआ है फिर भी सेल्स में हायरिंग हो रही है। इसका मतलब यह है कि सेल्स में जो है काफ़ी अपॉर्चुनिटी है। ऐसे में आज की इस वीडियो में रीलेवल के बारे में आपको हम बताना चाहेंगे। यस, मैंने अपनी वीडियोज़ में इस प्लेटफॉर्म के बारे में कई बार मेंशन किया हुआ है, बट ये समय है आपको जो है एक बार इसको चेकआउट करने का। इसलिए क्योंकि साढ़े नौ सौ से भी ज़्यादा बिजनेस डेवलपमेंट के ऑफर रिलीज हुए हैं रीलेवल से with total worth of 55 crore per annum. In candidates को एवरेज पैकेज मिला हुआ है 5.8 लाख का। और इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको जो है 12 लाख रुपए तक का पैकेज मिला हुआ है और अपना जो है करियर भी वो सेट कर चुके हैं। आपको हम बता दें कि देखिए रीलेवल का सबसे बढ़िया चीज़ ये है कि आपको जो है इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से सीखने को भी मिलता है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको जॉब भी मिलता है। तो आज ही इसका जो फ्री काउंसलिंग सेशन है उसको शेड्यूल जरूर करें। और इस सब के लिए रीलेवल आपको प्लेस करा सकता है इंडिया की top companies like Upguard, Bisleri, Tata and many more companies. दिन में कभी भी 15 मिनट निकालिए और इसका जो फ्री काउंसलिंग सेशन है उसको एक बार बुक करिए और समझिए कि आगे आपको क्या करना है। हो सकता है कि ये पंद्रह मिनट जो है आपको जॉब दिलाने में हेल्प कर सकता है और आपका जो है करियर भी सेट कर सकता है। तो हमने जो है रीलेवल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, प्लीज़ एक बार चेकआउट जरूर करें और इसका जो बिजनेस डेवलपमेंट का फ्री काउंसलिंग सेशन है उसको एक बार जरूर बुक करें। Thank you very much. उसके बाद यहाँ पे अगर आप ई डब्ल्यू एस कोटा से आते हैं तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। अगर आप विकलांग है तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फ्रीडम फाइटर है तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। अपने गवर्नमेंट ऑफ बिहार में तीन साल सर्विस दिया हुआ है तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। आप ये एक सर्विस मैन है तो बताएंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपके पास आधार कार्ड है तो नो है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। यस करेंगे तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर आपको डालना होगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जेंडर बताने होंगे कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं, दोनों फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद इस कैलेंडर से डेट ऑफ बर्थ को आपको चूज कर लेना है कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो पूछा जाएगा कि आप अनमैरिड है कि मैरिड है, अपना हिसाब से यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपसे पूछा जाता है तो आपके जो भी पहचान चिन्ह है उसको आप यहाँ पे लिख देंगे। यहाँ पे फादर का नेम, यहाँ पे मदर का नेम, यहाँ पे अगर कोई जेंट्स फॉर्म को फिल कर रहा है तो अपने स्पाउस का नाम दे सकता है, या फिर कोई लेडीज़ भर रही भर रही है तो वो भी अपने स्पाउस का नाम यहाँ पे दे सकता है। लेकिन मैंने यहाँ पे अनमैरिड किया हुआ है तो ये डिसेबल है, लेकिन मैरिड में ये इनेबल हो जाएगा। यहाँ पे क्रॉसपोंडेंस एड्रेस आपको फिल करने हैं और दोनों सेम है, परमानेंट और क्रॉसपोंडेंस, तो आप यहाँ पे ठीक करेंगे तो दोनों सेम हो जाएगा, अलग अलग है तो अलग अलग फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है बारह सौ रुपये का पेमेंट करना होगा बताया जा रहा है। अब यहाँ पे वैलिडेट योर डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका डेटा जो है सही रहेगा तो यहाँ पे वैलिडेट हो जाएगा। अगर किसी प्रकार का एरर शो हो रहा है तो उसका जो है आपको हाईलाइट कर दिया जाएगा कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, जिसको सही करके आपको वैलिडेट करने हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने हैं। अब आपको जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालना है, जैसे कि आपने मैट्रिक कौन सा सब्जेक्ट से पास किया हुआ है, ऑल सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे। कॉलेज और स्कूल का नाम क्या है, कौन सा बोर्ड है, आपको बोर्ड बताने होंगे, कब आपने पास किया था वो आपको बताना है, परसेंटेज था या फिर सीजीपीए था, जो भी है आप यहाँ पे बताएंगे कि ए ग्रेड मार्क है कि सीजीपीए है। उसके बाद मैट्रिक में कितना नंबर लेकर आए हुए थे वो आपको यहाँ पे बताना होगा, मैक्सिमम कितना आपका उसमें था वो बताना होगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका परसेंटेज ले लेगा। उस तरह से इंटरमीडिएट का भी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। उसके बाद ग्रेजुएशन के बराबर आप जो भी आ, मतलब ग्रेजुएशन किए हुए हैं उसको भी आप बताएंगे कि graduation with computer operation and typing knowledge आपके पास है तो आप यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद मास्टर डिग्री आपने किया हुआ है तो उसको भी आप यहाँ पे भरेंगे। भरने के बाद आपको जो है वैलिडेट योर डिटेल्स का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पूरा डेटा है यहाँ पे वैलिडेट हो जाएगा। किसी प्रकार का एरर होगा तो शो कर देगा कि आपका जो है यहाँ एरर है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपसे जो है एक्सपीरियंस का डिटेल्स मांग रहा है, तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे यस करेंगे और इस सारे जानकारी को फिल करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे वैलिडेट योर डिटेल्स का ऑप्शन पर क्लिक करके ओके करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फ़ोटो का साइज़ जो है 20 के बी से लेकर 50 के बी के बीच में रहना चाहिए। सिग्नेचर का भी साइज़ 10 के बी से लेकर 20 के बी में रहना चाहिए। और चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपने फ़ोटो रखा हुआ है वहाँ से यहाँ से चूज करेंगे और यहाँ पे ओके करेंगे तो इस तरह से आपका फ़ोटो जो है अपलोड हो जाएगा, जिसको आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं। उसके बाद सिग्नेचर के ऑप्शन पर क्लिक करके सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। इस तरह से आपका सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। उसके बाद कैप्चा को फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कहा रहा है कि क्या आप श्योर हैं कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया हुआ है वो सही है, तो आपको यहाँ पे ओके करने हैं। ओके करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन का प्रीव्यू है आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा। तो आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना है कि हाँ ये मेरा फ़ोटो है। उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पे सारा जानकारी आपको मिलेगा। आपको यहाँ पे एग्री करना है और एग्री करने के बाद यहाँ पे जो है सिग्नेचर को भी एग्री करने पड़ेंगे और फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको जो है पेमेंट करना होगा लास्ट में। और पेमेंट करने के बाद आइए हम आपको पेमेंट भी करके दिखाते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको जो है बारह सौ रुपये का पेमेंट करना है। आप अपने कैटेगरी वाइज जो भी आपने कैटेगरी सेलेक्ट किया होगा उसके अकॉर्डिंग जो आपको पेमेंट करने होंगे। तो पेमेंट करने के लिए आपको जो है जो भी यहाँ पे कैप्चा आपको नज़र आ रहे हैं, इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर देना है। और फिल करने के बाद यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो do you want to submit, तो यहाँ पे आपको ओके करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो है पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा, तो आप debit card, other debit card, internet banking, N E F T, R T G S, Q R code, U P I, जो भी आपको आ, साधन आ, अच्छा है आपके लिए, आप उसके माध्यम से यहाँ पे पेमेंट करेंगे। उसके बाद आपका जो फॉर्म है फाइनल सबमिट यहाँ पे हो जाएगा। इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसीजर की हम बात करें तो साफ साफ कहा गया है कि इसमें आपका एग्जाम होगा, यानी कि सी बी टी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होगा और उसके बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो ऑलमोस्ट मैंने सारा चीज़ कवर किया हुआ है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ हमने जो आपको Relevel का लिंक दिया हुआ है, तो आप अपना करियर जो है बिजनेस डेवलपमेंट या फिर सेल्स में बनाना चाहते हैं तो Relevel का जो लिंक है एक बार चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ से आपको जॉब मिल सकता है। Thank you very much.